Bank का सबसे इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट होता है loan, जिसके बारे में आपने सुना भी होगा और लिया भी होगा Bank से, कभी ना कभी तो loan लिया ही होगा, तो उसके बारे में आप जानते होंगे। एक और प्रोडक्ट होता है Limit. Limit भी एक तरह से loan ही होता है, लेकिन loan और Limit में क्या difference होता है, किस केस में हमारे को loan लेना चाहिए और किस केस में हमारे को Limit लेनी चाहिए, साथ ही दोनों में क्या फ़र्क होता है, किस में इंटरेस्ट ज़्यादा लगता है और किस में इंटरेस्ट कम लगता है, इसी के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। फ्रेंड्स, मेरा नाम है अरविंद दांगी और बहुत बहुत स्वागत है आपका एक और इंफॉर्मेटिव वीडियो में। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हर वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। आइए अब स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं लोन्स की, जिसी के ऊपर पूरा बैंकिंग इंडस्ट्री टिका हुआ है। लोन्स में क्या होता है कि आपको एक साथ पूरा पैसा मिल जाता है और वो पैसा मिलने के बाद उसी दिन से आपके इंटरेस्ट चालू हो जाता है। जिस भी रेट ऑफ इंटरेस्ट पे आपको वो पैसा मिलता है, पैसा मिलते ही नेक्स्ट मंथ से आपकी ईएमआई चालू हो जाती है और हर महीने आप उसका मूल और ब्याज ईएमआई के रूप में भरते जाते हैं। हर महीने आप पैसा चुकाते जाते हैं, तब आपका loan चुकता जाता है। जैसे personal Loan हुआ, मॉर्गेज loan हुआ, House Loan हुआ, एजुकेशन loan हुआ, ये सारे लोन्स होते हैं जिसमें आपको एक साथ इकट्ठा पैसा मिल जाता है। फिर आप उसको ईएमआई के रूप में धीरे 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 हर महीने चुकाते रहते हैं और जितनी नंबर ऑफ ईएमआई जितने साल के लिए आपको loan मिलता है उतने साल में वो पैसा आपका चुक जाता है। वहीं दूसरी तरफ आता है एक और Limit. Limit भी एक तरह से आपका loan ही होता है, लेकिन उसमें पैसा आपकी जरूरत के हिसाब से मिलता है। वो कैसे? सपोज कीजिए कि आपको पाँच लाख रुपए की Limit सैंक्शन हो गई, यानी आपको loan कितने का मिला, पाँच लाख रुपए का, लेकिन उसमें आप आपका पैसा जरूरत के हिसाब से निकाल सकते हैं। पाँच लाख रुपए की Limit सैंक्शन हो गई, आपको एक लाख रुपए की जरूरत है तो सिर्फ आप एक लाख रुपए निकाल सकते हैं। चार लाख रुपए आपके वहां पे पड़े रहेंगे, चार लाख रुपए का आपके ब्याज नहीं लगेगा, ब्याज सिर्फ एक लाख रुपए का ही लगेगा। और वो एक लाख का भी कब तक लगेंगे? जब तक आप उस पैसे को आपके पास रखेंगे। यानी कि एक लाख रुपए निकाले आपने और दस दिन तक आपके पास रखे, दस दिन के बाद आपके पास पचास हजार रुपए आ गई, पचास हजार रुपए आपने वापस जमा कर दी, तो आपके पास सिर्फ पचास हजार रुपए रह गए। अब सिर्फ पचास हजार रुपए में ब्याज लगेगा। जबकि लोन्स में क्या होता है, यदि आपने पांच लाख रुपए का loan लिया था तो पूरे पांच लाख रुपए पर ही आपके ब्याज लगता रहेगा, और कब तक? जब तक आप उसको पूरा चुका नहीं पाएंगे। अगर लोन्स को आप एक साथ पूरा चुका देंगे तो फिर आपको वापस से जब पैसे की जरूरत पड़ेगी तो वापस loan लेना पड़ेगा, वापस डॉक्यूमेंटेशन करना पड़ेगा, वही लंबी फॉर्मेलिटी आपको पूरी दोहरानी पड़ेगी। दूसरा, Limit में क्या फायदा है, जिस दिन पैसे की जरूरत पड़े उस दिन पैसा निकालो, जब पैसा आ जाए तब वापस पैसा जमा करवा दो, इंटरेस्ट अपने हिसाब से लगता है उसमें। जितने दिन आप पैसे को यूज़ करोगे उतना दिन इंटरेस्ट लगेगा। वहाँ लोन्स में आप पैसे को यूज़ कर रहे हो या नहीं कर रहे हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। पाँच लाख ले लिया आपने तो, तो पाँच लाख पे आपके इंटरेस्ट लगेगा ही लगेगा। आपके पैसा काम आ रहा है या नहीं आ रहा, आप घर में जमा करके रखो भले उस पैसे को, या सेविंग अकाउंट में जमा करके रखो, उधर बहुत कम इंटरेस्ट मिलता है आपको। और यहाँ पे जिस रेट पे आपको पैसा मिला था उस रेट पे आपके ब्याज लगता रहेगा। और लिमिट में पाँच लाख रुपए की जरूरत पड़ी तो पाँच लाख रुपए निकाल लिए, पाँच लाख पे ब्याज स्टार्ट हो जाएगा। दस दिन के बाद अपने पास एक लाख रुपए आ गए तो एक लाख वापस जमा करवा दी, चार लाख पे ब्याज लगेगा उसके बाद। फिर एक लाख आ गए, फिर एक लाख जमा करवा दिया अपन ने, अब तीन ही लाख रह गए, अब तीन लाख पे ब्याज लगेगा। जितने दिन अपन पैसा अपने पास रखेंगे उतने दिन का ब्याज लगेगा, बाकी ब्याज नहीं लगेगा। तो बहुत बड़ा फायदा हो गया इधर कि अब अपनी ज़रूरत के हिसाब से इंटरेस्ट लगता है, Bank के हिसाब से इंटरेस्ट नहीं लगता है। अब दूसरी बात आती है किस केस में हमारे को लिमिट लेनी चाहिए। यदि आप बिजनेसमैन हैं तो आपको माल खरीदने की ज़रूरत पड़ती रहती होगी, कभी न कभी माल खरीदते हैं आप तो एक साथ पैसे की ज़रूरत पड़ती, तब लिमिट में से पैसा निकालो और माल खरीद लो। जब आपका माल सेल आउट हो जाता है तो वापस पैसा आ जाता है आपके पास, तो पैसा जमा करवा दो लिमिट अकाउंट में, तो आपके इंटरेस्ट लगना बंद हो जाता है। जबकि लोन के केस में आपने एक बार पैसा निकाल लिया, एक बार माल खरीद लिया, फिर उसके बाद पैसा तो आपके पास आता रहेगा, लेकिन जमा तो उतना ही करेंगे ना आप जितने ई एम आई आ रही है उससे ज़्यादा जमा करवा देंगे, फिर वापस पैसे की जरूरत पड़ेगी तो पैसा कहाँ से लाएंगे, फिर दूसरी बार लोन तो मिलेगा नहीं, ऐसे कोई बार बार तो लोन मिलता नहीं है। तो अगर आप बिजनेसमैन हैं तो आपको लिमिट लेनी चाहिए लोन की बजाय। दूसरा, यदि कोई सर्विसमैन है तो वो भी लोग जनरली personal Loan ले लेते हैं, हमेशा personal Loan ले लेते हैं और personal Loan आपको एक फिक्स टाइम में वापस चुकाना पड़ता है, तो उसके बजाय आपको पर्सनल Limit लेनी चाहिए। पर्सनल Limit लेने से क्या होगा कि आज आपको पैसे की ज़रूरत है, निकाल लिया, कल या दो महीने बाद, छः छः महीने के बाद आपके पास पैसा आ गया, वापस जमा करवा दो। तो personal Loan की बजाय पर्सनल Limit भी एक बहुत फ़ायदेमंद प्रोडक्ट हो सकता है। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, लोन की बजाय लिमिट पे इंटरेस्ट थोड़ा सा ज़्यादा होता है, क्योंकि Bank समझता है कि ये इसके फ़ायदे का सौदा हो गया तो Bank भी उस पर कुछ कमाने की सोचता है। तो लोन से लिमिट की रेट ऑफ इंटरेस्ट थोड़ी सी Bank हाई रखते हैं। किसानों की बात की जाए तो किसानों को जो केसीसी मिलता है, किसान क्रेडिट कार्ड, वो एक लिमिट होती है। उस लिमिट में क्या होता है कि आप जैसे कि तीन लाख रुपए की आपने लिमिट बनवा ली, जिस दिन आपको पैसे की जरूरत पड़े उस दिन अपने केसीसी से पैसा निकलवा लो, फिर वापस जब जरूरत पड़े तब वापस निकाल लो। तीन लाख रुपए का केसीसी बन गया, इसका मतलब ये नहीं कि आपको तीन लाख रुपए पूरा लेना ही लेना है। अगर आपके काम नहीं आ रहा तो उसको आप वापस जमा करवा दीजिए, आपके उधर इंटरेस्ट कम हो जाएगा। तो किसानों के लिए भी इसमें एक बहुत बड़ा बेनिफिट है। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा हमारा वीडियो जिसमें आपने समझा कि लोन और लिमिट में क्या फ़र्क होता है और किसको कब लेनी चाहिए।
यदि अच्छा लगा तो इसको लाइक कीजिए और शेयर कीजिए सभी को। और यदि आपका इस वीडियो से रिलेटेड या बैंकिंग से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है या कोई सुझाव है तो आप कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर दीजिएगा, हम उसका रिप्लाई करने की कोशिश ज़रूर करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट शानदार और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।